भाइयों और बहनों, 6 महीने पहले जब आपके बीच मैं और मेरे भाजपा के सभी साथी आए थे, तब हमने कहा था कि झारखंड सहित देश के हर किसान परिवार के बैंक खाते में सीधी मदद पहुंचाएंगे। भाइयों बहनों, आप मुझे बताइए, ये संकल्प पूरा हुआ कि नहीं हुआ? हमने वादा किया था, निभाया कि नहीं निभाया? हमने कहा था छोटे किसान, खेत मजदूर, छोटे दुकानदार, छोटे व्यापारी, उन सबको 60 वर्ष की आयु के बाद पेंशन की व्यवस्था करेंगे। ये संकल्प भी हमने आते ही पूरा कर दिया। किया कि नहीं किया? किया कि नहीं किया? वादा निभाया कि नहीं निभाया? भाइयों बहनों, हमने कहा था कि 2024 तक, ये चुनाव में जो मैंने कहा था मैं याद करा रहा हूं, और पार्टियां तो भुलवा देती हैं, अब वो गरीबी हटाओ बोलना बंद कर दिया उन्होंने, क्योंकि 30-30 साल तक झूठ बोलते रहे। भाइयों बहनों, 2024 तक देश के हर घर को जल देने का काम करेंगे, ये मैंने आपसे कहा था। हमने सरकार बनते ही इस संकल्प को पूरा करने के लिए जल शक्ति का अलग मंत्रालय बनाया, जल शक्ति के लिए अलग बजट लगाया, और इतना ही नहीं, जल जीवन मिशन भी शुरू हो चुका है और इस सपने को 2024 तक पूरा करके रहेंगे। और इस काम को पूरा करने के लिए 3.5 लाख करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे, जिसके कारण मेरी माताओं बहनों को पानी के कारण जो मुसीबत होती है, माताओं बहनों को वो संकट से मुक्ति मिल जाएगी।
और इस योजना का लाभ झारखंड को तो मिलेगा ही, लेकिन इस क्षेत्र के गरीबों को सविशेष नई ताकत देगा। और मैं भली भांति जानता हूं यहां के पानी की दिक्कतें देश के कई कोने में, लेकिन उसका स्थायी समाधान ढूंढने के लिए भारत सरकार ने इतना बड़ा बीड़ा उठाया। आपकी वो तकलीफें भी जल जीवन मिशन से कम होगी। साथियों, भाजपा ने आपसे ये कहा था कि देश में एक ही संविधान लागू करेंगे। जम्मू कश्मीर में भी भारतीय कानून लागू करेंगे। आज जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हट चुका है और भारत का संविधान पूरी तरह से वहां लागू है। आप मुझे बताइए, 370 हटाने का वादा हमने पूरा किया कि नहीं किया? ये बड़ा निर्णय हमने किया कि नहीं किया? पूरी निष्ठा के साथ, ईमानदारी के साथ लागू किया कि नहीं किया? भाई और बहनों, हमने कहा था कि राम जन्मभूमि, मैं आपके इस आशीर्वाद के लिए आपको सर झुका करके नमन करता हूं। ये आपके आशीर्वाद ही मेरी ताकत है, ये आशीर्वाद ही भाजपा की ताकत है, ये आशीर्वाद ही झारखंड का उज्जवल भविष्य बनाएंगे। भाइयों बहनों, राम जन्मभूमि को लेकर जो विवाद सदियों से, यानी 2-5 साल 50 साल नहीं, सदियों से चल रहा है, जिसको कांग्रेस ने जानबूझ करके उलझाया, बार बार उलझाया।
हमने कहा था, याद करिए, हमने कहा था, हमारे संकल्प पत्र में लिखा था कि राम जन्मभूमि विवाद को शांतिपूर्ण तरीके से सुलझाएंगे। ये हमने कहा था, ये कहा था, कहा था, शांतिपूर्ण तरीके से सुलझाया कि नहीं सुलझाया? शांतिपूर्ण तरीके से सुलझाया कि नहीं सुलझाया? भाइयों बहनों, अब आप खुद देख रहे हैं कि कैसे अयोध्या में भव्य राम मंदिर के निर्माण के लिए सारे मार्ग खुल चुके हैं, सारी अड़चनें हट गई हैं और सब कुछ देश की एकता, देश के भाईचारा, देश का सद्भाव, इसको मजबूत बनाने के रास्ते पर किया गया और देश ने दिखा दिया देश की एकता क्या है, देश में भाईचारा क्या है, देश में सभी धर्म संप्रदाय के लोग कैसे मिलजुल करके रहते हैं, ये हिंदुस्तान ने दिखा दिया है। पूरी दुनिया को हिंदुस्तान ने एकता का संदेश दे दिया है। साथियों, हमने ये भी कहा था, हमने ये भी कहा था कि 3 तलाक ये जो कुप्रथा इस देश में करोड़ों बहनों को नर्क का जीवन जीने के लिए मजबूर कर रही है, हम ऐसी हमारी माताओं बहनों को इस दुर्दैव से, इस बुराई से हम मुक्ति दिला करके रहेंगे। आज 3 तलाक के विरुद्ध सख्त कानून बन चुका है। इस कानून ने लाखों करोड़ों मुस्लिम बहन बेटियों के जीवन सुरक्षित किया है, उन्हें जीवन की एक बड़ी चिंता से बाहर निकाला है।